गाजीपुर से इस वक्त की बड़ी खबर, मुख्तार अंसारी को बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें 10 साल की मिली सजा, मुख्तार अंसारी को 10 साल की मिली है सजा। आपको बता दें कोर्ट ने 5 लाख का जुर्माना भी लगाया है। आपको बता दें कि 10 साल की मिली सजा, मुख्तार अंसारी को 10 साल की मिली है सजा। एमपी एमएलए कोर्ट ने सुनाई सजा। भीम सिंह को भी मिली सजा। 1996 में दर्ज हुआ था गैंगस्टर एक्ट। गाजीपुर से मुख्तार अंसारी को बड़ा झटका, खबर गाजीपुर से आ रही है। आपको बता दें मुख्तार अंसारी को बड़ा झटका मिला है, 10 साल की मिली सजा। आपको बता दें कोर्ट ने 5 लाख का जुर्माना भी लगाया है। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता पवन हमारे साथ जुड़ेंगे। पवन, मुख्तार अंसारी को 10 साल की सजा मिली है।
जी, हम आपको बता दें कि मऊ के पूर्व विधायक और माफिया मुख्तार अंसारी को गुरुवार को कोर्ट ने 10 साल की सजा और 5 लाख का जुर्माना भी लगाया है। पूर्व विधायक की सजा गाजीपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने सुनाई है। उन्हें कोर्ट ने आज गैंगस्टर एक्ट में मुख्तार अंसारी और भीम सिंह को दोषी सिद्ध होने के बाद ये सजा सुनाई है।
पवन, 5 लाख का जुर्माना भी लगाया है। अजय राय के मामले में आज उन्हें 10 साल की सजा मिली है।
जी नंदिनी, हम आपको बताना चाहेंगे कि गाजीपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने आज माफिया मुख्तार अंसारी और उसके सहयोगी भीम सिंह को दोषी करार दे दिया है। 1996 में सदर कोतवाली में मुख्तार अंसारी और मुख्तार के सहयोगी भीम सिंह पर गैंगस्टर की धारा में केस दर्ज किया गया था। कोर्ट ने दोनों को 10-10 साल की सजा सुनाई है।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पवन। Prayagraj में पूर्व बारा विधानसभा विधायक अजय भारती को मिली धमकी, फोन पर जान से मारने की मिली धमकी। खबर Prayagraj से है। आपको बता दें जेल में बंद खान मुबारक के नाम से युवकों ने मांगी रंगदारी। पूर्व विधायक को फोन पर युवकों ने मांगी 5 लाख की रंगदारी। पूर्व विधायक अजय भारती ने पुलिस को दी मामले की सूचना। Prayagraj में पूर्व बारा विधानसभा विधायक अजय भारती को मिली धमकी, फोन पर जान से मारने की मिली धमकी। जेल में बंद खान मुबारक के नाम से युवकों ने मांगी रंगदारी।
और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता पवन हमारे साथ जुड़ेंगे। पवन, पूर्व विधायक से रंगदारी मांगने का मामला सामने आया है।
यमुना पार नैनी कोतवाली क्षेत्र का है, जहां पर नैनी के दाऊद नगर मोहल्ले में रहने वाले बारा विधानसभा के पूर्व विधायक अजय भारती को दो युवकों द्वारा फोन पर बम से उड़ाने की धमकी देते 5 लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई। बताते चले कि युवकों द्वारा नैनी सेंट्रल जेल में बंद खान मुबारक नामक अपराधी के नाम से फोन किया गया था। पूर्व विधायक ने पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी। पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए 24 घंटे के अंदर दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। बताते चले कि बारा विधानसभा के पूर्व विधायक अजय भारती पूर्व ब्लॉक प्रमुख टाका तथा SC/ST आयोग के सदस्य भी रह चुके हैं। जी नंदिनी,
जी, पुलिस प्रशासन की तरफ से क्या कुछ अभी तक कार्रवाई हो गई है?
जैसा कि मैंने बताया कि नंदिनी, दोनों आरोपियों को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार कर दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। हालांकि पुलिस ने पूरे मामले पर तत्परता दिखाते हुए 24 घंटे के अंदर दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया। जी नंदिनी।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका पवन। लखनऊ में पक्का पुल की मजबूती को लेकर आज से जांच होगी शुरू। 3 दिन पुल की जांच के दौरान ट्रैफिक रहेगा बंद। पक्का पुल में दरार आने के बाद मजबूती की हो रही है जांच। खबर लखनऊ से है, आपको बता दें 109 साल पुराना है पक्का पुल। यूपी टेस्ट के बाद पुल को चालू करने का होगा फैसला। शाहजहांपुर में मामूली विवाद में चले लाठी डंडे। खबर शाहजहांपुर से आ रही है, आपको बता दें युवक पर किया गया था धारदार हथियार से हमला, युवक की कटी गर्दन। मारपीट का वीडियो हुआ वायरल। खबर शाहजहांपुर से है, आपको बता दें। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायल युवक को जिला अस्पताल में कराया भर्ती। थाना रोजा क्षेत्र का है पूरा मामला। खबर शाहजहांपुर के थाना रोजा क्षेत्र का है पूरा मामला। अयोध्या में ड्यूटी के दौरान महिला सिपाहियों के बनाए गए रील का मामला। खबर अयोध्या से सामने आ रही है। एसएसपी मुनिराज ने दिया बयान। वीआईपी ड्यूटी पॉइंट पर मनोरंजन कर रही थी महिला सिपाही, एसएसपी ने कहा। महिला सिपाही को किया गया लाइन हाजिर। जांच के बाद सस्पेंशन में किया जाएगा एसएसपी।
वीडियो संज्ञान में है, वो ड्यूटी करते समय उनका अनुशासन इंदा दिखाई पड़ा है। लोग वहाँ पे कुछ जो के कासुर से वहाँ पे जो वीआईपी ड्यूटी कर रहा था, वहाँ पे राम जन्मभूमि सुरक्षा ड्यूटी में लगी थी उन लोग का। वहाँ पे ड्यूटी पॉइंट्स में उन लोग अपना मनोरंजन कर रहा था, उन लोग ड्यूटी में सीरियसनेस नहीं था। इसके लिए मैनेजर के अभी जांच करके उसको सस्पेंड भी आगे कराऊंगा।
कुछ और है?
अयोध्या में ड्यूटी के दौरान महिला सिपाहियों के बनाए गए रील का मामला सामने आ रहा है। आपको बता दें, एसएसपी मुनिराज ने दिया बयान। और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता राघवेंद्र हमारे साथ जुड़ेंगे। राघवेंद्र, क्या है पूरा मामला?
बिल्कुल नंदनी, बता दें कि ये पूरा मामला जो है वो थाना राम जन्मभूमि अंतर्गत आता है, जो कि वीवीआईपी ड्यूटी में ये लोग महिला कांस्टेबल लगी हुई थी और ये जब वीवीआईपी ड्यूटी से ये खाली थी उस टाइम का ये वीडियो बताया जा रहा है कि ये जो वीडियो वायरल हुआ है कि ये केवल वहाँ भोजपुरी गाने को लेकर के इन्होंने वीडियो बनाया है। इस मामले को संज्ञान में लेते हुए एसएसपी ने मुनिराज जी ने बोला है कि मामले की जांच कराई जा रही है। जांच कराने के बाद अगर इनके खिलाफ ये मामला जो है सामने आ रहा है कि इस तरीके का इन्होंने ड्यूटी के दौरान इन्होंने काम किया है, तो इनको अभी तो लाइन हाजिर किया गया है, बाद में इनको सस्पेंड भी किया जाएगा। जी।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका राघवेंद्र।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime Tv, सच साहस सरोकार।